मैं आप लोगों को बता दूं कि आपने कभी अनुमान लगाया है कि सुबह और शाम के टाइम जो सूर्य है वो लाल और पीला क्यों दिखता है? तो मैं आप लोगों को बता दूं, धरती के चारों ओर वायुमंडल यानी हवा है। इसमें कई तरह के गैसों का मालिक्यूल और पानी की बूंदें या भाप हैं। गैसों में सबसे ज़्यादा अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन या इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन है। इसके अलावा अन्य सारी गैसें जो बचती हैं वो एक परसेंट के अंतर्गत आती हैं। इसमें धूल, राख और समुद्री नमक, हमें अपने आसमान के रंग इन्हीं चीज़ों की वजह से आसमानी लगता है। और जिसे हम रंग कहते हैं वह रोशनी है, वो रंग नहीं है, वह रोशनी है। रोशनी बेकार या वेवर रोशनी वेवर या तरंगों में चलती है। हवा में मौजूद चीज़ें इनमें रोकती हैं। जो लंबी वेव्स हैं उनमें रुकावट रोक, वे धूल के कणों से बनी होती हैं, यानी रोशनी को लाल और पीली और नारंगी तरंगें नज़र नहीं आती, पर छोटी तरंगों के कैसे धूल कण रोकते हैं। यह रोशनी टकरा कर चारों ओर फैलती है। रोशनी के रुकावट या स्पेक्ट्रम में नीला रंग है, वह आसमान का रंग लगता है। दिन में सन ऊपर होता है, वायुमंडल का निचला हिस्सा ज़्यादा सघन है। आप दूर क्षितिज में देखो तो वह पीलापन लिए होता है। कुछ समय बाद यानी सूर्य जब नीचे क्षितिज में होता है तब रोशनी लाल दिखती है। कई बार आंधी या पानी आने के कारण काला होता है। रात में जब सूर्य काला होता है तो हमें काला दिखता है, हमने उसके बाद जब सूर्य निकलता है तो वो पीला नज़र आता है। तो बस यही थी जानकारी। हमारी जानकारी कैसी लगी? तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।